सो हेलो दोस्तों, आप सब लोगों के लिए आज हम एक बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन को लेकर आए हैं, जहां पर आप सब लोग आपके पास किसी भी वेबसाइट पर जाके आसानी से ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट की शॉपिंग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप सब लोगों को किसी भी क्रेडिट कार्ड की लिमिट की कोई भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपका आधार और पैन लगने वाला है। दोस्तों वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, आपको फुल्ली डिटेल में समझाने वाले हैं कि इसका अकाउंट कैसे क्रिएट होगा, कैसे सब कुछ आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। उसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको बहुत सी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग जानकारियाँ आपको इस चैनल पर पर डे मिलती रहेंगी। उसके साथ साथ दोस्तों, अगर हम उस ऐप की बात करें तो भाई आप सब लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर वो ऐप है, इस ऐप का नाम zest money ऐप है। ये आपको प्ले स्टोर पर सिंपली आप सब लोग सर्च करेंगे, प्ले स्टोर पर जाने जाकर आप लोग zest money सिर्फ सर्च करेंगे, आप सब लोगों को सबसे ऊपर आप सब लोग देखेंगे इसका लोगो आ जाएगा और आसानी से आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसके बाद आपको करना क्या है फुल्ली डिटेल बताने वाले हैं। तो zest money को जैसे आप ओपन करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप थो, थोड़ी देर लोडिंग लेगा, लोडिंग लेने के बाद आप सब लोग देख पा रहे होंगे इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप सब लोग देखेंगे कौन कौन सी वेबसाइट, आप सब लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आप सब लोग देख पा रहे होंगे थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपके सामने कुछ आ जाता है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको अपनी ईमेल आईडी फिलअप करनी होती है, जो कोई भी ईमेल आईडी आप फिलअप कर सकते हैं अपना। जैसे मैं अपनी कोई भी एक ईमेल आईडी इसमें फिलअप कर देता हूँ। अपनी एक ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद आपको सिर्फ सिंपल सा कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ये आप सब लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर एसएमएस, फ़ोन, लोकेशन, आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा। उसके बाद आपको अलाउ परमिशन पर क्लिक करना है। अलाउ परमिशन पर क्लिक करने के बाद आप सब लोगों के सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। अलाउ कर देने के बाद आपके सामने थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा और आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा। और यहाँ पर आपको आपसे पूछा जाएगा कि fill your name as per PAN, आपके पैन कार्ड पर कौन सा आपका नाम है वो यहाँ पर फिलअप करना है। तो मैं अपना नाम यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ। फिलअप करने के बाद आप।
वहाँ पर नाम फिलअप करने के बाद आप सब लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल पर चले जाना है। प्रोफाइल पर जाने के बाद आपको अपना पर्सनल डिटेल यहाँ पर फिलअप करना है। सबसे पहला आपको अपना नेम यहाँ पर फिलअप करना है। अपना नेम फिलअप करने के बाद कैपिटल लेटर में अपना नेम फिलअप करना है। कैपिटल लेटर में फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप सब लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर यहाँ पर आपको परमानेंट अकाउंट नंबर पैन, आपको यहाँ पर अपने पैन नंबर यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर टाइप करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप सब लोग देखेंगे आप सब लोगों के पास इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर यस इट्स माय पैन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर यस इट्स माय पैन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने थोड़ी देर प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद आपका नेम ऑटोमेटिक फिलअप रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के बाद जेंडर का ऑप्शन मिलेगा। जेंडर अपना सेलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ फिर से एक पेज ओपन होगा। वहाँ पर आप लोगों को चार जगह पर अपना आ, मतलब परमानेंट एड्रेस फिलअप करना होगा। तो फटाफट से मैं ये भी कर लेता हूँ। एड्रेस को फिलअप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपका एम मतलब एम कैसा आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या सैलरीड स्टूडेंट हैं। तो आप सब लोग जिस कैटेगरी के हों वो सेलेक्ट कर लेना है। उसे सेलेक्ट करने के बाद आप सब लोगों का पूछा जाएगा मंथली इनकम क्या है। तो आपको अपना मंथली इनकम लगभग मिनिमम पंद्रह हज़ार से कम नहीं रखना है। पंद्रह हज़ार कम से कम आपको मंथली इनकम रखना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे मंथली एक्सपेंस का मतलब है आप सब लोग मंथली में कितना खर्च करते हैं, तो आप सब लोग उसे भी यहाँ पर अपने हिसाब से लिमिट सेट कर सकते हैं। जैसे आप सब लोग देख सकते हैं यहाँ पर पंद्रह सौ से तीन हज़ार रुपये। उसके बाद अगर हम बात करें कि आप सब लोगों की मतलब फैमिली में रहते हैं, फ्रेंड्स में रहते हैं कि अकेले रहते हैं, तो जैसे आप सब लोग जिसमें रहते हो उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसे सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पर नीचे की तरफ प्रेस कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ थोड़ा सा लोडिंग लेगा, प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आप सब लोगों के कुछ सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आप सब लोगों से पूछेगा कि आपका अकाउंट किस बैंक में है। तो जैसे आपका जिस भी अकाउंट बैंक में आपका अकाउंट हो उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप सब लोग देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर देखें तो।
यूज नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ से आपको वेरीफाई नाउ पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपसे कुछ कंडीशंस पूछा जाएगा, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इंटरफेस आता है और यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड फिलअप करना है। तो फटाफट से हम ये भी फिलअप कर लेते हैं। यूजर आईडी आपको फिलअप करने के बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर देने के बाद आपके सामने कुछ थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद ये आपका डिटेल्स को वेरीफाई करेंगे और ये प्रूफ अप्रूव करेंगे कि आपका कितने का क्रेडिट लिमिट बन सकता है। तो थोड़ी देर इंतज़ार करना है। इंतज़ार करने के बाद देखते हैं हमें क्या हो मिलता है ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेने के बाद हम सब लोगों के सामने एक कैप्चा भरने को आता है, फिलअप करने को आता है। तो हम फटाफट से ये कैप्चा फिलअप कर देते हैं। कैप्चा को फिलअप करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे आप तो आपके सामने फिर से प्रोसेसिंग होने लगेगा और अब देखते हैं हमारे सामने क्या इंटरफेस आता है। तो दोस्तों वहाँ पर आपको अपनी यूज़र आईडी बैंक की और पासवर्ड फिलअप कर देना है। फिलअप कर देने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने आपकी क्रेडिट लिमिट्स आ जाएगी और आप सब लोग आसानी से शॉपिंग कर पाएंगे। तो दोस्तों इसके नेक्स्ट वीडियो में हम आपको लेकर आएंगे इस पे शॉपिंग आप सब लोग कैसे कर पाएंगे। तो वीडियो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इससे रिलेटेड आप सब लोगों को पर डे कुछ नया कुछ नया अपडेट मिलता रहेगा। इस पर कैसे शॉपिंग करनी है हर एक जानकारी आपको मिलने वाली है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें, उसके साथ साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट जानकारी को लेकर अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।